Hello friends, welcome to my channel. आइए आज हम देखते हैं 7 qc tools के दूसरे टूल यानी stratification को। साधारण भाषा में कहें तो stratification का मतलब होता है डिवाइड एंड कंकर। इसका मतलब है कि एक निश्चित क्राइटेरिया के मुताबिक किसी पूर्ण को छोटे हिस्से में तोड़ लेना। quality control में stratification का साधारण मतलब होता है डेटा के सेवरल ग्रुप में कॉमन फैक्टर्स एंड टेंडेंसी के अनुसार तोड़ना। Types and defect and cause of defects इसके कैटेगरीज का एग्जाम्पल है। ग्रुप्स में डिवाइड करने के क्या फ़ायदे होते हैं तो हम देखेंगे कि इससे सिचुएशंस को जल्दी समझा जा सकता है। अब देखेंगे इसका क्या यूज़ है। quality control में stratification एक बेसिक प्रिंसिपल के रूप में रिप्रेजेंट करता है। मतलब किसी मैटर को सेवरल पोर्शंस में तोड़कर सोचना। Stratification का मतलब कैटेगराइजेशन भी होता है। आपको stratification फैक्टर्स का विचार करना ही चाहिए जब आप डेटा कलेक्ट करते हैं, अन्यथा देरी की संभावना है। मतलब आप जब भी डेटा कलेक्ट करें तो आपको stratification टूल को यूज़ करके ग्रुप कर लेना चाहिए, जैसे दिन, टाइम, प्लेस, वर्कर्स, प्रोसेस और दूसरे क्राइटेरिया जो कि हमारे एनालिसिस में यूजफुल हो। फॉर एग्जांपल, सिचुएशंस को average unit numbers by day, by hours, by locations या बाय प्रोसेस एक्सेट्रा में लेते हैं। इसे हम स्टेटा के बीच के वेरिएशन में देखने के लिए यूज़ करते हैं। कॉज एंड इफेक्ट के बीच रिलेशनशिप को आइडेंटिफाई करने के लिए भी करते हैं। इसे हम पर्पस को आइडेंटिफाई करने और पर्पस को पूरा करने में भी यूज़ करते हैं। इसे अलग-अलग फेजेज में, सिचुएशंस में मॉनिटर करने, कॉज को एनालाइज करने और इफेक्टिवनेस ऑफ एक्शंस को रिव्यू करने में किया जाता है। Stratification का रिजल्ट क्या है? Stratification हमें स्टेटा के बीच के वेरिएशन को ऑब्जर्व करने में मदद करती है। कॉज एनालाइज करने के समय हम स्ट्रेटिफाइड डाटा का उपयोग करके इन चीज़ों को पूरा कर सकते हैं जो ये हैं। फर्स्ट, प्रॉब्लम आइडेंटिफिकेशन को आइडेंटिफाई करके इसे कंट्रोल करना। सेकंड, सेवरल ग्रुप में तोड़ लेने पर डेटा का डिवीज़न आसानी से किया जा सकता है। अब आइए देखते हैं कि डेटा कलेक्शन प्लान के दौरान stratification कितना इंपॉर्टेंट भूमिका अदा करती है।
एक एग्जांपल लेते हैं। हम इसमें देखते हैं कि stratification factor number one factor है जब हम डाटा कलेक्शन करते हैं। दूसरा ऑपरेशनल डेफिनेशन है। For example key indicators for data collection जैसे डिफेक्ट्स, टाइप्स और categories of anything. Data source और लोकेशन तीसरा है। How data will be collected चौथा नंबर पे आता है। पांचवा है who will collect the data, यानी इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटीज को हम रखते हैं। और सिक्स्थ स्टेप है सैंपल साइज। प्रोसेस में अनलिमिटेड डेटा हो सकते हैं, यानी सैंपल साइज बहुत बड़ा हो सकता है, लेकिन हमें पूरा डेटा ना लेकर सैंपल साइज में लेना होता है। जैसे किसी प्रोसेस में 24 आवर्स में ढेर सारा डेटा हो सकता है, पर हमें उसमें केवल कुछ घंटों का ही सैंपल पिक करना है। तो आइए देखते हैं कैसे यूज करेंगे हम इसे। तो pareto chart, histogram एटसेट्रा की मदद से हम इस डेटा को डिस्प्ले करते हैं। यह हमें stratification की वैल्यू दिखाता है। जैसे कि हमने पहले ही बताया है कि stratification फैक्टर को एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है किसी भी डेटा कलेक्शन से पहले। अब हम एक सिंपल एग्जांपल को देखते हैं। इस एग्जांपल में हम देखते हैं कि एक्स एक्सिस में लेवल ऑफ एजुकेशन और Y axis mean annual earnings को शो करता है। तो यह stratification लेवल ऑफ एजुकेशन के ऊपर बेस्ड है। For example high school drop out, high school degree, some college education, college degree and advance degree. इस चार्ट में मैन और वीमेन के एनुअल इनकम को एजुकेशन के आधार पर कैटेगराइज किया गया। तो बेसिकली हम इसमें दो stratification को शो कर रहे हैं, एक categories of man and women और दूसरा अकॉर्डिंग टू एजुकेशन अर्निंग्स में क्या डिफरेंसेस हैं। चलिए हम एक छोटा सा ग्राफ बनाते हैं एक्सेल की मदद से सेम एग्जांपल को समझने के लिए। ओके फ्रेंड्स, तो ये हमारा डेटा है जिसमें इस कॉलम में हमारा एजुकेशन है, इस दूसरे कॉलम में मेंस का मीन अर्निंग है और इस कॉलम में विमेंस का मीन अर्निंग है। तो हमने तीनों कॉलम्स को प्रिपेयर कर लिया है। अब हम डेटा को सिलेक्ट करेंगे, then inserts, recommended chart, all chart.
column, then clustered column. ये हमारा चार्ट आ गया। ये बिल्कुल वैसा ही चार्ट है जो हमें चाहिए था। अब इसे थोड़ा हम एडजस्ट कर लेते हैं। न्यू स्टाइल्स, तो हमारे डाटा का चार्ट ऑटोमेटिकली पॉपुलेट हो गया है हमारे इस हमारे इस सोर्स से। और हम देखेंगे कि दोनों ही सीरीज यहाँ पर पॉपुलेट कर रहा है। अब हम चार्ट टाइटल को चेंज करेंगे, इसको नेमिंग करेंगे stratification. इस सीरीज को right click, select data, edit, इसके लिए हम मैन रखेंगे, ओके। और दूसरी सीरीज को एडिट करेंगे, इसे हम वुमेन। अब हमारा ये मैन और वुमेन चेंज हो गया। अब हम इसे मैन और वुमेन को ऊपर की तरफ शिफ्ट कर लेते हैं। अब हम इस डेटा को लेफ़्ट क्लिक करेंगे तो अब हम देखते हैं कि ये मिनिमम ज़ीरो डॉलर से मैक्सिमम वन ट्वेंटी थाउजेंड डॉलर, जो कि हमारा सही है। अब इसे बंद करेंगे। फिर अब हम लोग इसे देखते हैं, इसमें डेटा लेबल को हम ऐड करेंगे। Right click, add data label. तो हम देखते हैं कि ये सारा डेटा लेबल्स हमारा शो कर रहा है। अब हम इसके गैप को एडजस्ट करेंगे, तो डबल क्लिक, अगर हम ज़ीरो करते हैं तो दोनों एक साथ आ जाएगा। हमें थोड़ा सा डिस्टेंस रखना है, इसे हम माइनस टू रखते हैं। तो ये कुछ अच्छा सा ग्राफ लग रहा है।
अब हम देखते हैं कि इसके एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को कैसे नेमिंग करते हैं। तो हम लोग इस प्लस के आइकन को क्लिक करेंगे तो एक्सिस टाइटल हमारा यहाँ पे आता है। एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पॉपुलेट कर रहा है, तो हम इसे सेलेक्ट करेंगे और डबल क्लिक करके हम लोग इसको नेमिंग करते हैं। Mean earnings, edit text, education level, okay. अब हम इसे अगर चाहें तो प्रिंट भी कर सकते हैं। इस तरह से हम इसे प्रिंट कर लेंगे। अगर हमें चाहिए तो इसे प्रिंट कर सकते हैं। तो अभी हमने सीखा कि कैसे ये stratification ग्राफ बनाया जाता है। आशा है आपको पसंद आया होगा। अगर आपने इससे कुछ भी सीखा हो तो प्लीज़ हमें सपोर्ट कीजिए, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। अब हम आगे मिलेंगे अगले वीडियो में अगले 7 QC tools के साथ। तो कीप वॉचिंग। धन्यवाद।